नैदो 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 वस्क्ति बचाब भी पिटावा नवकली डों भंद करो पॉस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया के जो अध्यक्ष है ब्रिजबूशन शरन और इसके साथ साथ मैं बता दू कि बीजेपी स्टांसद है उनके उपर योन्चोशन के लगातार आरोफ लगाय जा रहे हैं और उनके विरोध में आज यहां पर मिनी सेक्टरेट के बार नेश फोगाट की मैं बात करूँ या फिर बजरंग फूनिया की बात करूँ सारे इस वक्ती पहलवान लगबग जो हैं जंतर मंतर पर इस पूरे मामले पर धरने पर बैटे हैं और लगात तार ब्रिजबूशन शरन पर योन शोशन के और अबदर बाशा पहलवानों के यहां पर लोग मौजूद है जनवादी महिला समीती मौजूद है और बात के सरकार बेटी सरकार बेटि के लो में आगये ला और दूसरी तरफ हम मिलाव संय और स्थार्ट कारता है कि अध्यां कराति है अके स्यार्ट ने है भशाय कुछ बाएं कि चलता है, इसके पीछे काम करती है और इनोंने महिलाओं को बिल्कुल एक टार्गेट कर रखिया है कि उनको इतना मजबूर कर दो कि वो अपने आप रास्ते से हट जाए हम तो इसको डागर को सलाम करते हैं इन महिलाओं को जो जंतर-मंतर पे जाके बैठी है और जो अपनी मान सम्मान की लडाई को लड कर रहे हैं। हम शुट करते हैं उन लड़कियों को तो हमारी बहुत सारी लड़किया जो है वह इस तरह से अपना बविश्य को देंगी। अपना चमकता हुआ जो जीवन है उसको खोदेंगी। क्योंकि केरेक्टर एक ऐसी चीज है जिसको लेके वो सम्मान सही इतनी समाज में रह सकती है तो आपको कै लगता है कि क्या इस पुरे मामले पर सरकार जो यह वो एक्शन लेगी प्रशासन जो आप अप्शन लेगा है दूसरे मंत्रियों की तरह इने भी छोड़ दिया जाएगा या फिर जूठ आरोब बता दिया जाएगा कि जूठे आरोब है निखो मेरम ऐसे नहीं छोड़ सकते क्योंकि ये जनता की डिमांड है और महिलाओं के सम्मान के साथ ही चल सकता है एक तो और दूसरा हम 22 तारीकों भी उदर जाएंगे पंचुला जा रहे हैं इनके समर्धन में कि उसको गिरफतार किया जाए तुरंत परबाव से गिरफतार क होगा ये जनता की मांग है और ये महिलाओं की लड़कियों की ये सब की डिमांड आने वाली 22 तारीकों क्रिमिनल को ये बचा ने सकते आने वाली ये पर्षो ही है 22 तारीकों हम पंचुला जन्वादी महिला समीती वीविन संगठनों के साथ एक अपनी जो है उनको गिरफत करवाने के लिए परशासन के सामने वहां जाएगी तो जहां पर एक तरफ अध्यक्ष को अध्यक्ष को इसलिए बनाया जाता है ताकि वह उस खेल को आगे बढ़ा सके लेकिन अगर इस तरीकी की चीज़े सामने आएंगी तो वह खेलों को लेकर लोग और पिचड़ते जा कि इनके सविधान में ही नहीं है ये चीज ये जो अप चालों को समझ रही है वो निराज समाज को नहीं होने देगी लड़कियों को निराज नहीं होने देगे और ये संगठन बहुत मजबूत है हमारी संस्थापक यहां पे खड़ी है जन्वादी महिला समीति की जो बिमला चोदरी है आप इन से भी अपना वो कर सकते हैं क्योंकि ये एक संगर्ज का रास्ता है महिलाओं के लड़कियों के अधिखार का जो रास्ता है हम किछे नहीं अटेंगे मैं बड़े बड़े पहलवान जिनोंने हमारे भारत देश का नाम रोशन कर रहा है चाहे में विनेश वोगाट की बात करूं साक्षी मली की बात करूं फिलाल जंतर मंतर पर बैटी है धरने पर और अपने हग की लड़ाई लड़ रहे हैं क्या लगता है कुन्याय मिल पाएग बहुत गल्ट कर रहे है दूसरी बात है जो बेटियां दमकार ड़ा रहे हैं ऐसे ड़ने वाली नहीं है लोग साथ है इब बहुत जादा मतर पूरा अर्याना में बार गई और चेनल हो पर इवी और जगां बही है ऐसी बात नहीं है दबा नहीं सकते है अगर आएंगे जनवादी महिला सितितर कंदर कंदर साथ चलेगी और आम पीछे नहीं आठेगे हम नहीं दिराग रहेंगे इस लड़की को आप सुन सकते हैं बाइस तारिक को जो है जनवादी महिला समीती जो है पूरे हरयाना प्रदेश की पंचकुला पहुचेगी और इन महिलाओं का जिनोंने जो खेल खिलाडी हैं जिनोंने आरोप लगाए हैं इनका साथ देने के लिए इनके साथ विरोध प्रदेशन करने के पहुचेगे फिलाल अभी और भी हमारे साथ औरते मौजूद हैं उनसे भी बातचीत कर लेते हैं पुतला जला दिया है कुछ हमें पहले हम देख भी सकते हैं कि हरयाना के जो खेल मंतरी है उन पर भी आरोप लगे थे लेकिन हरयाना के सीम है वह उन्हें बचाते हुए दिक लड़की है उसने जो आरोप लगाया था वो केवल आरोप नहीं है सारी जो प्रिष्थितिया है वो हमें 100% सचाही लगती है और इससे आप अंदाजा लगा सकते कोई लड़की इतनी हिम्मत नहीं करते हैं और जिसने आरोप लगाया जाच की बजाए सरकार ने पहले उसको क्लिन चिट दे रही है अरे तुम जाच तो करो उस लड़की को यारास किया जा रहा है उस परिवार को यारास किया जा रहा है ताकि और कोई लड़की हिम्मत ना करे न्याय की आवाज की इसलिए हम यह कहते हैं हम शलूट करते हैं लड़की डागर को और वो वो नहीं अभ आप जद देखोगे क्योंकि संदीप के उपर खेल मंतरी पर इसलिए कारवाई नहीं करते करना चाहते हैं अगर उसके उपर कारवाई होगी तो भाई बेराने किस किस के पतड़े खुलेंगे उरे और भी बहुत मंतरी संत्री मिलेंगे इसलिए उसी को दबा दो न्यू को मेर बेटियों को शलूट करते हैं हम उनके साथ है और इस सरकार से जवाब मांगने आए हैं यह बलतकारियों की सरकार नहीं चलेगी और इनका नकली डॉंग नहीं चलेगा यह बेटियों को न्याय देना होगा नहीं तो यह बेटिया शड़कों के उपर आएंगी लड़ेंगी और केवल बेटिया निये तमाम महिला है नय चाने वाड़े लोग हैं सब इनके साथ है चलिए बिल्कुल सही बात दोली है उन्होंने कि आप देख सकते हैं फिलाल अगर बेटिया खेलों में जीत सकती है आगे बढ़ सकती है तो बेटिया अपने खिलाफ हो रहे आवाज भी उठा सकती है योन शोशन के उपर आवाज उठा सकती है गाली गलोच अगर उनके साथ ह पूरा तो आवाज उठा सकती है फिलाल आप सुन सकते हैं कि पूरा जो प्रदेश है वो इस पूरे मामले पर विरोध कर रहा है प्रदर्शन कर रहा है और इस पूरा घटना की नंदा करता है देखने वाली यह बात होगी कि प्रशासन इस पूरे मामले पर क्या कुछ एक्ष आपकरो